नमस्कार दोस्तों गर में दाखिल हुए कनक ने टीवी बंद करते हुए कहा बड़ी देर कर दी सुबह बताया तो था पापा को चेक अप के लिए ले जाना था बताया तो था पर इतनी देर किसी दिन मेरे साथ चलना तो पता चलेगा कि डॉक्टर्स के यहां कितनी भीड होती है जितना अच्छा डॉक्टर उतनी ज़्यादा भीड नंबर लगाना पड़ता है दफ्तर से लोटते वे में नंबर लगाता गया था उसी अंदाद से फिर मैं पापा को ले कर गया नहीं तो वे क्या इतनी देर बैठ पाते है पर हर बार आप ही क्यों तो और कौन जाएगा मा या पंकज देवी जी डॉक्टर के नंब साथ जाने का मतलब होता है मरेज की सही हालत जानना प्रिस्क्रिप्शन समझना परहेज के बारे में जानना अगले प्रोजेक्ट की जानकारी लेना इसके लिए एक जिम्मेदार आदमे की जरूरत होती है जाने को तो पापा अकेले भी जा सकते है पर फिर वह सारी बाते बताएंगे थोड़े ही आधी डॉक्टर से छिपा जाएंगे आधी हम से कनक कुछ नहीं बोली मूफ उलाए बैठी रही मनोज ने जूते उतारते रहे कहा और एक बात साब बता दू मैडम मैंने सिर्फ घर छोड़ा है घर के लोग नहीं उनके सुख दुख से अब भी मुझे सरोकार है ये घर छोड़ने का ताना हर वक्त क्यों देते रहते हैं तुम ही उकसाती हो नहीं तो इस समय इतना ठक गया हूँ कि कुछ कहने सुनने की ताकत नहीं है और अब अगर तुम्हारा क्रॉस एक्जामिनेशन खत्म हो गया हो तो खाना लगा लो बहुत ठक गया हूँ खाकर सो जाओंगा आप खाकर नहीं आये हैं इतनी देर हो गई तो मैंने सोचा जरूर खाकर आता पर पिछले बार जो तुमने हंगामा किया था उसके कारण ना मा की कहने की हिम्मत हुए ना मेरी खाने की कहते वे वे फ्रेश होने चले गए गनक खाना लगाने लगी पर उसका मन गुस्से से भरा हुआ भला अलग रहने का फाइदा क्या हुआ अब भी वहां की जिम्मेदारियां ढोई चले जा रहे हैं आज मा की आखे टेस्ट करवानी है कल उनका चश्मा बनवाना है परसो पंकच का फॉर्म भरना है पापा के चेक अप का नाटक तो निरंतर चलता ही रहता है नीरज महां दिल्ली में मज़े कर रहा है यहां सभानी को भुगतना है खाना दोनोंने बेमन से खाया दोनों ही अपने अपने विचारों में खोई हुए थे मनूज शाय चिन्ता ग्रस्त थे कनक गुस्से में उफन रही थी अगर मनूज खाना खाकर आये होते तो उसे गुस्सा करने का एक मौका मिल जाता पर पिछले एपिसोड की याद दिला कर उन्होंने उसकी बोलती बंद कर दी थी अपने मन का गुबार लेकर रात कनक बहुत अशान थी देर तक करवटे बदलती रही बड़ी देर बाद उसने लक्ष किया कि मनूज भी सोए नहीं है टक-टकी लगाए छट को निहार रहे है क्या बात है अभी तक सोए नहीं खाना खाते समय तो आपको इतनी नीद आ रही थी मनूज ने उसकी ओर भूर कर देखा फिर धीरे से बोले थोड़ा टेंशन हो गया है क्यों? पापा का ओपरेशन जरूरी हो गया है ओपरेशन मतलब ओपन हार्ट सरजरी उसमें तो बहुत खर्चाता है ना? खर्च तो हर ओपरेशन में आता है टेंशन उसका नहीं है प्रशन यह है कि पापा उसके लिए तयार होंगे की नहीं उन्हें राजी करना एक टेड़ी खीर है फिर यह की राजी हो भी गये तो यह ओपरेशन जहिल पाएंगे की नहीं उनका बीपी, उनका डाइबर्टीज सबको कंट्रोल करना होगा और उनका तो यह हाल है कि डॉक्टर के हाँ जाने के नाम से ही बीपी बढ़ जाता है वे अपनी चिंताएं बता रहे थे और कनक सोच रही थी कि खर्च का टेंशन तो नहीं है मान लिया पर वह आएगा कहां से वह पूछना चाहती थी पर डर के मारे चुप रही फिर वही जुमला सुना देंगे मैंने घर छोड़ा है घर के लोग नहीं उसके बाद वह विश्रे घर में तो नहीं उठा पर मनुज अन्मने से बने रहे पापा का उप्रेशन उनके दिमाग पर हावी रहा पती की चिंताओं से साजे में ढोने का कनक का मन होता था पर हिम्मत नहीं पड़ती थी अलग घर बसाकर उसने जैसे एक अच्छब्य अपराद कर डाला था उस दिन से दोनों के बीच एक अध्रिश्र दूरी बन गई थी घर में एक तनावसा भरनी लगा था वहाँ उतने लोगों के बीच एक कमरा भर उनका अपना था पर महाँ जादा नजदेखियां थी प्रती का प्रेइम वहाँ जैसे उमर पड़ता था कनक के मम्मी डेडी हपते दस दिन में सुमेद को देखने आते रहते थे बेटी का अलग घर हो जाने से उन्हें अब बड़ी सुविधा हो गई थी नहीं तो नवासे को देखने के लिए जब तब समधी आने जाते बड़ा संखोश हो जाता था इस बार आये तो उन्होंने भी लक्षी किया कि मनोज कुछ परेशान से है दरसल वे उनके पास मुश्किल से एक मिनट बैठे होंगे और उठखड़े हुए अरे रहने दो बेटा क्यों परेशान हो रहे हो चाय भर काफी है परेशानी के कोई बात नहीं है डैडी मुझे पापा की दवाईया लेने जा नहीं था देर से जाऊंगा तो दुकान बंद हो जाएगी जल्दी आना ऐसा नहों कि मैं आट बज़े तक चाय लिए बैठी रहूं कनक ने चिताया बास अभी गया और अभी आया उनके जाते ही डैडी बोले क्या बात है बेटा मनोज कुछ अपसेट से लग रहे हैं कनक तो भरी बैठी थी एकदम ही फट पड़ी बड़ा अच्छा घर देखा है अपने मेरे लिए लगता है इन जिम्मेदारियों से जिन्दगी भरुबर नहीं पाऊंगी इससे तो अच्छा था कोई एकलोटा लड़का देखते एकलोते लड़के के जिम्मेदारियां ज़्यादा होती है बेटे वहाँ तो कोई शेयर करने वाला भी नहीं होता तो यहाँ कौन शेयर कर रहा है एकलोता एक देखा तो था मम्मी बोली यह लोग तयार भी थे पर आप दोनों ही मुकर गये थे ठेक ही तो किया था उतनी सेलरी में तुम्हारी बेटी का गुजारा हो पाता डेड़ी अब भी तो उतनी में ही गुजारा कर रही है क्या मतलब मम्मी डेड़ी एकदम चोकरनी हो गए हर महीने कितना देना पड़ता है वहाँ नहीं ऐसा रेगुलर तो नहीं देना पड़ता पर खर्चे लगे ही रहते हैं दीदी की विदाई है, मम्मी जी का चश्मा है, घर की छत्सुधरवानी है अब ये पापा का ओप्रेशन है और अगले महीने तो पापा रिटायर भी हो रहे है डेड़ी थोड़ा सोच में पड़ गए, चाय नाश्ते के दौरान उन्होंने सहच भाव से कहा फिर आप्रेशन की कौन सी डेट फिक्स हुई है अप्टूबर के फर्स्ट बीक में ही हो पाएगा तीज को पापा रिटायर हो रहे हैं, उनकी इच्छा उस दिन दफ्तर जाने की है इसलिए उसके बाद का ही सोचा है तब तो तुम पर बहुत लोड आएगा सो तो आएगा ही, घर का बड़ा लड़का हूँ मैं फिर नीरज बाहर है तो सारी जिम्मेदारी मेरी ही बनती है और आप लोगों के आशिरवाद से मेरी कमाई भी इस लायक है कि इस बोज को उठा सकतना हूँ नीरज की नौकरी अभी नहीं है, इसके बावजूद पंकच की पढ़ाई का पूरा खर्चवा उठा रहा है समय डैडी नी कहा, हमारी लायक कोई बात हो तो बताना, तुम दोनों बहुत टेंच लग रहे थे, इसलिए चिंता हो गई थी मेरी चिंता ना करे, I am alright और अपनी बेटी को तो आप जानते हैं, उसे बिनाबार टेंशन लेने की आदत हो गई है बताईए हारी विमारी किस के हाँ नहीं होती, पापा का ओपरेशन है भी तो परिशानी क्या है, उनके दोदो कमाउ बेटे हैं, वे खुद भी समर्थ हैं, सब हो जाएगा 15 सितंबर को पापा 60 साल के हो रहे थे, 30 सितंबर को उनका रेटायर्मेंट था इसलिए शष्ट पूर्ती धूमधाम से मनाने का बच्चों का मन था, इच्छा थी कि इसे बहाने सह कर्मियों को आमंत्रित किया जाए, रिष्टेदार और इष्ट मित्र तो खैराएंगे ही, राखी पर नीरा जाया था तो सबने बैठ कर पूरा प्लैन बना लिया था योजना तो यही थी कि यह कारिक्रम पापा के लिए एक सर्प्राइज गिफ्ट हो, इसलिए यह तै हुआ कि उन्हें भनक भी नहीं लगने देंगे पर निमंत्रितों का चुनाव तो उन्हें ही करना था पूरा ओफिस तो न्योटा नहीं जा सकता था, जैसे ही पापा ने योजना सुनी विदग गए बोले, एक फेरविल तो ओफिस दे ही रहा है, तुम्मेक और विदाई समारोख क्यों कर रहे हो बोड़े दिनों की तो बात है, सब के सब बेना बुलाया जाएंगे इत्मिनान रखो इन देनों पापा बहुत टची हो गए थे, रेटायर्मेंट का डिप्रेशन तो हर आदमी को आता है फिर आप्रेशन की वज़े से थोड़ा टेंस भी हो गए थे, जरासे में नाराज हो जाते थे इसलिए माने कहा, जो कुछ भी करना है उनकी मरजी से करो चिड जाएंगे तो सारे कारिक्रम की बारा बजा देंगे फिर यह तै हुआ कि सिर्फ नजदी की रिष्टेदार और अडोसी पडोसी ही बुलाए जाएंगे बाहर से केवल देदी आ रही थी और वह भी अकेले मनोज का बहुत मन्था की कनक दिन में मा के पास चली जाय करे जोट मोठी सही, काम का पूछ लिया करे पर उन्होंने अपनी और से कुछ नहीं कहा तनक ने भी कोई पहल नहीं की वह अपनी ही चिंता में डूबी हुई थी उसे यह सारा आयोजन व्यर्थ लग रहा था लोग क्या साथ साल के होते नहीं है उसके लिए इतनी बड़ी पार्टी करने की क्या जरूरत है खास कर जब कि ऑपरेशन का इतना वड़ा खर्च सामने है मनूज लेकिन रोज जाते रहे हैं मेहमानों की लिष्ट बनाते रहे सब के साथ बैट कर मैन्यू तै करते रहे सब की सला से केटरर तै किया टेंट हाउस को कुर्सियों का प्लेट साधी का ओर्डर दिया घर की सजावट का थोड़ा सा सामान खरीदा पापा के लिए नया रेशमी कुर्टा पजामा और मा के लिए साड़ी खरीदी कनक उनकी दोड़ धूप और शाही खर्च देखकर कुड़ रही थी सारी हम्माली हमारे हिसे रहे नीरज दिल्ली में बैठा मजे कर रहा है नवाप साहब एन वक्त पर पधारेंगे जब सारा काम हो चुका होगा हैरत तो तब हुई जब कारिक्रम वाले दिन भी नीरज नहीं पहुचा शताब्दी तक सबको आशा थी पर जब उसका भी समय निकल गया तो घोर नीराशा चा गए मनोज और पंकच दोनों फोन लगाने का प्रयास कर रहे थे पर लगी नहीं रहा था सबकी जबान पर एक ही चर्चा थी खुदी प्रोग्राम बनाया खुदी गायब हो गया तनक उड़ रही थी कि जान बूच कर मूची पा गया है जब वहाँ आएगा ही नहीं तो बड़े भईया जख मार कर सब ख़ज उठाएंगे चार बजे के आसपास एक स्मार्ट सी लड़की कंधी पर बैग लटकाए घर में दाखिल हुई पंकज ने उसे देखते ही कहा सारिका जी बैड नियूज मिस्टर नीरज कुमार नहीं आये उसने हसकर जवाब दिया इट लिस्ट फॉर मी मैंने ही उने मना किया था सुन लो मा दीदी फुसफुसा कर बोली ये तो पहली से भी सवासेर निकली गर में आई भी नहीं है अभी से हुकुम चलानी लगी लगता है तुम्हारे भागे में ऐसे ही बहुँए लिखी है दीदी की बात को अंसुनी करते हुए मा ने सारी का से पूछा लेकिन तुमने उसे मना क्यूं कर दिया मा उनका बोस छुटी के लिए बहुत किल किल कर रहा था बोले कि अभी जाओंगा तो फिर शायद आपरेशन के समय नहीं आ पाओंगा तो मैंने कहा अभी आने की कोई जरूरत नहीं है यहां बहुत लोग है पर आपरेशन के समय जरूरा ना भाई सहाब अकेले क्या कर लेंगे मिस्टर पंकश कुमार का तो जैसे कोई वजूद ही नहीं है है क्यों नहीं भाई पंकश फिर कुछ कहने को था कि पापा बोल उठे बेटी तुमने उसे नाहक मना किया ओपरेशन तो अब कैंसिल हो गया है क्या मतलब किवल सारी का ही नहीं मनोज भी चौक पड़े अभी तो वे इस नई बहु को आत्मसात करने की कोशिश कर रहे थे उन्हें बहुत पुरा लग रहा था कि जिसे पूरा घर जानता था यहां तक की दीदी भी उसके बारे में आज तक उन्हें कुछ भी मालूम नहीं था वह जिस तरह अनुपचारिक ढंग से दाखिल हुई थी जिस तरह बात कर रही थी उससे साब जाहिर था उन्हें ही पता नहीं है क्या वे इतनी पराय हो गए हैं कि इतनी महतुपूर्ण घटनाओं की जानकारी भी उन्हें संयोंग वश्री मिला करेगी उन्होंने थोड़े सख्त लहजे में पूछा पापा यह आपके दिमाग का फितूर है या सचमुष डॉक्टर सिना ने ऐसा कहा है आप डॉक्टर के पास कब गए थे किस के साथ गए थे उधर सारी का रुआसे स्वर में कह रही थी ये बात मुझे किसी ने बताई क्यों नहीं कम से कम दिल्ली खबर तो कर दी होती एक दिन के लिए ही सही नीरा जातो जाते मनोज मा ने आदेश पुन स्वर में कहा ओप्रेशन की चर्चा जरूरी तो नहीं है न तो अब यह विश्रबंद करो घर में बहुत काम है सब लोग चुप होतो गये थे पर कमरे में एक तनावसा भर गया था उसे हलका करने की गरच से पंकज ने नाट के ढंग से कहा सारिका जी May I have the pleasure to introduce you to my भाईया एंड भावी and little prince सुमंत सारिका ने चहरे पार एक मुस्कान उड़ कर तुरंत मनोज और कनक के पैर छू लिए फिर दीदी के पैर छूते हुए बोली सुरी दीदी आपको भी प्रडाम करना भूल गई थी मनोज ने भी बातावरन को हलका करने के लिए कहा पंकज यह परीचे कारिक्रम तो अधूरा ही रह गया मुझे भी तो पता होना चाहिए कि मैं किस हस्ती से मुखातिब हूँ बड़े भाईया कुछ न पूछिए पंकज ने उसास भर कर कहा यह हमारे परिवार पर मढ़राने वाला संकट है चोटे भाईया की बुध्धी पर सच मुझतर असारा है उन्हें देख कर विश्वास हो जाता है कि प्रे मंधा हो जाता है बाप रे यह पंकज क्या वाही तबाही बखे जा रहा है मनोज को डड़ लगा कि यह लड़की अफट पड़ेगी पर उसने सुमंत को पुछकारते हुए बड़ी शांती से कहा बेटे अपने चाचू से कहो कि अपने लिए मिस वर्ड ले आए हमें कोई अत्राज नहीं है अच्छा है मा की दोनों बहुए राजरानी सी लगेंगी पर घर में काम वाली भी तो कोई चाहिए न मेरी तो काम वाली भी ऐसी सिल्विल्ली सी नहीं रहती मा ने डपट कर कहा तुम्हारे पास इस से खराब कपड़े नहीं थे मनोज विसमित होकर सुन रहे थे इस तरह की बात मा कनक से कहने का साहस कभी नहीं करती घर में भुचाल ही आ जाता पर इस लड़की ने बड़े ही शालिन अंदाज में कहा इत्मिनान रखो मा खूब अच्छी साड़ी लाई हूँ साथ में मैचिंग जोलरी भी यहां का काम खत्म हो जाए फिर पहल लूँगी पर एक बात अभी से बता देती हूँ मैं कुछ भी पहलनू पर आपकी बड़ी बहु से उननी सी लगूँगी अब बाते खत्म काम चालू दीदी ने अन्सीसी के अंदाज में आदेश दिया तो सारी का तुरंट कमर में दुपटा खोस कर किचन में घुस गई उसने टेंट हाउस की प्लेटों को दो पोच कर रख दिया गिलास और चमच गिनकर एक कतार में सजा दिये सौफ सुपारी की ट्रे तैयार कर दी एक्वागार्ट चला कर दो चार घड़े पारी भर लिया हर काम के बाद मा से पूछती अब क्या करूँ मा बोली तू तो कहानी का जिन हुई जा रही है काम बताओ नहीं तो खा जाओंगा बहुत हो गया अब कुछ नहीं करना है अब अपनी या भूतनी सी शकल धो पोच कर इनसान हो जाओ छे बजे से लोग आने लगेंगे वह तैयार होकर जब कमरे से बाहर निकली तो वाकई सुन्दर लग रही थी मानना पड़ा कि नीरज की पसंद ऐसी बुरी भी नहीं है घर लोटते ही कनक की पहली प्रतिक्रिया थी आपको नहीं लगता कि नीरज भाया की फ्यांसी कुछ जादा ही इत्रा रही थी अपनी अपनी स्टाइल है वाह बड़ी अच्छी स्टाइल है और पंकच से कैसा फ्लर्ट कर रही थी देखा ये फ्लर्ट शब्द मनुज को अच्छा नहीं लगा पर उन्होंने कुछ नहीं कहा खुद उन्होंने देवर भावी की इस निश्चल नोग जोग का भरपूरा रंद उठाया था समझ गये थे कि पंकच इस तरह के मधूसने हाला आप के लिए तरस गया था करनक से तो इस तरह का रिष्टा कभी बन ही नहीं पाया था करनक ने कभी मौका नहीं दिया सुमंत के जर्म से पहले तो वह कमरे से बाहर निकलती ही नहीं थी बच्चे ने उसे मजबूरन सोशल बना दिया था अपने चाचू के साथ सुमंत के खूब पढ़ती थी सुमंत के लालच में पंकच यदा कदा इस घर में चला आता है पर मा तरस कर रह जाती है मनोज का अलग घर बसाना सुमंत की वज़े से जादा आखर गया था मनोज तो अकसर ही चक्कर लगा लेते थे पर सुमंत का आना तो मा के साथ ही उपाता था और कनक के वल विशे सौसरों पर ही सास के घर जाती थी दीदी बच्चों को छोड़ कर आई थी इसलिए तीसरे ही दिन चली गई मनोज ने सुबह घर से चलते हुए ही बता दिया था कि वे दीदी को ट्रेंड में चड़ा कर ही लोटेंगे कनक से पूछा भी था कि स्टेशन चलना चाहो तो चक्कर घर का लगा लूँगा अरे अभी तो बहुत टाइम है इस स्टेशन पर बोर होंगे मा बोली मेरा ख्याल है तुम लोग निकल ही जाओ क्या फाइदा इसका ध्याद मही गाड़ी में ही अटका रहेगा मनोज को बड़ा आश्चरी हुआ अनिता होता तो यह था कि मा आकरी चड़ो तक दीदी को अपने पास रोके रखना चाहती थी और बाकी लोग जल्दी मचाने लगते थे स्टेशन पर आकर मनोज ने कहा लो वैसे भी हम विफोर टाइम आ गए हैं वोपर सिट्रे नादा घंटा लेट है तुमने घर पर इतनी जल्दी मचाई कि इंक्वाइरी से पूछ भी न पाए वैसे भी वो लोग कौन सा तुरंत जवाब देते हैं जल्दी आ गए हैं तो कोई बात नहीं अराम से बैठ कर बाते कर लेंगे वैसे भी इन दिनो इतनी भागम भाग मची रही कि तुमसे ठीक से बात भी न हो पाई हाँ इस बार तुम्हारा मेरे हाँ आना भी नहीं हो सका कनक कहती ही रह गई मनोज एक सफेज जूट बोल गए पता नहीं दीदी ने यकीन किया भी कि नहीं ऑपरेशन के समय आओ तो मेरे पास ही रुकना अस्पताल में आने जाने में सुईधा रहेगी आपरेशन पहले हो तो बाकी बाते बाद में सोचेंगे हाँ उस दिन पापा एकदम से क्या कह गए थे मैं पूछना चाह रहा था पर माने बात ही नहीं करने दी पता नहीं क्यों जिद ठाने बैठे हैं कि मैं अपनी पसीने की कमाई डॉक्टरों पर नहीं लुटाऊंगा लाख डेड़ लाख कम नहीं होता है लेकिन उनकी कमाई को हाथ कौन लगा रहा है उनका कहना है कि मैं बच्चों को टेंशन में नहीं डालना चाहता ना उनके लिए कर्ज छोड़ना चाहता हूँ दिन पर बैठे बैठे मा को हिसाब समझाते रहते हैं कहते हैं ग्रैचुटी की रकम फिक्स में डाल देंगे बच्चों को परिशान मत करना उसका ब्याज आता रहेगा पेंशन भी मिलेगी तुम्हारा काम चल जाएगा बच्चों को परिशान मत करना पंकत से कहते हैं दो साल सबर से काम लो फिर तुम अपने पैरों पर खड़े हो जाओगे तब तक मा की आयर में गुजारा करना भाईयों के आगे हाथ मत फैलाना उन्हें अपने भी ग्रिहस्ती देखनी होती है ये एकदम से क्या हो गया अगर वो उपरेशन से डर रहे हैं तो यह डर उनके मन से निकालना होगा दीदी ये उपरेशन बहुत जरूरी है मैं तो इतने दिन रुकने के लिए तैयार ही नहीं था पर आखरी दिन तक ऑफिस जाने का उनका मन था दफ्तर वाले भी को उपरेट कर रहे थे इसलिए चुप रहा पर अब ज़्यादा डालना ठीक नहीं है जितनी देर करेंगे कॉम्प्लिकेशन्स वड़ते जाएंगे तुम्हें एक बात बताओं पापा कहते हैं कि मुझे मरना मन्जूर है पर बेटा मेरे लिए ससुर के आगे हाथ फैलाए ये मुझे मन्जूर नहीं क्या बात करती हो दीदी मैं ससुर के आगे हाथ फैलाओंगा Can you believe it पापा ने ऐसा सोच कैसे लिया तुम्हें शायद माने बताया नहीं होगा पांच-शे दिन पहले तुम्हारे सास ससुर मिलने आये थे बातों ही बातों में बोले मनूज आज कल बहुत टेंशन में है स्वभाविक है ये ओपरेशन बहुत खरचीला होता है पर मैंने उससे कह दिया है कि सब्विवस्था हो चुकी है शायद कनक ने कुछ कहा होगा उसे जरूर टेंशन होगा और ऐसे में लड़की अपने माबाप से ही बात करेगी हो सकता है तुम्हारे ससुर्ने आफचारिकता वशिया बात कही हो पर पापा उस दिन से सनग गये है क्रोच से मनोज का संपोन शरीर जलने लगा मन हुआ कि अभी घर जाए और कनक से जवाब तलब करे पर ट्रेन आने तक तो रुकना ही था वह आधा घंटा उनके लिए पहाड हो गया देदी कुछ कुछ पूछती रही और वे बेमन से जवाब देते रहे इस अंतराल में उनका गुच्सा जरा भी कम नहीं हुआ था शर्म लगा रही थी कि पापा की बनी होगी घर पहुचे तो एक और आश्चर उनके प्रतिक्षा कर रहा था दर्वाजा पंकज ने खोला था और पीछे सोफे पर सुमंत सारिका की गोद में चड़ा हुआ धमा चौकडी कर रहा था वाट अ प्लेजन्ट सर्प्राइज सपाट स्वर में ही सही उन्होंने आपचा रिक्ता निभाई सर्प्राइज तो खेर होगा भाई सहाब पर आपके चेहरे से ऐसा नहीं लगता की वह प्लेजन्ट भी होगा मनोज थोड़ा जेपे और सूखी हसी हस कर बोले दरसल इस नालायक को यहाँ देखकर मूट खराब हो गया दीदी को छोड़ने स्टेशन नहीं आ सकते थे उन्होंने पंकज को डाटा दीदी ने मना कर दिया था पंकज ने शांतस्वर में जवाब दिया मनोज समझ गये कि सब कुछ एक योजना के अंतरगती हुआ है इसलिए दीदी को स्टेशन जल्दी भेज दिया गया ताकि इत्मिनान से अकेले में बात हो सके मा अपने आप कुछ कहेंगी नहीं इसलिए दीदी ने या भार लिया इसलिए पंकज को रोका गया उनके चुप़ी का सारीका ने कुछ औरी अर्थ लगाया बोली दरसल भाई साब आपकी कसुरवार मैं हूँ उस दिन इन छोटे मिया के लिए कुछ नहीं ला पाई थी इसलिए मैंने पंकज के साथ चलने की रिक्वेस्ट की थी और बड़े भाईया आपका कसुरार मैं भी हूँ कि मैंने इन्हें आपका घर दिखा दिया अब ये जब तब आपको बोर करने चली आए तो मुझे गाले मत दीजिएगा पंकज के इस नाट के वेक्तव पर उन्हें हसी आ गई वातावरण थोड़ा हलका हो गया सारिका ने पंकज को डपटते हुए कहा अंदर जाकर भावी का हाथ नहीं बटा सकते यहां बैटकर बाते बना रहे हो वैसे काइदे से या कम आपको करना चाहिए ठैर पंकज ने कहा और हस्ता हुआ भीतर चला गया नन्ने डग भरता हुआ सुमंत भी उसके पीछे हो लिया उसके जाते ही सारी का डे पर्स से एक लंबा सालिफाफा निकाला और मनोज के सामने रख दिया और फुसफुसा कर कहा उन लोगों के आने से पहले इसे जेब में रख लीजी प्लीज ये क्या है मेरी छोटी सी सेविंग है जस्ट ड्रॉप इन दो ओशन रामेश्वरम का पुल बांद दे समय की लहरी का जो योगदान था वस उतना ही पर ये सब किस लिए मैं नहीं चाहती कि पैसों के लिए पापा का उपरेशन रुका रहे मनोज के चेहरे की नसे एकदम तन गई उन्होंने अत्यंत सक्त लहजे में कहा कि पहले इसे उठा कर पर्स में रखो बाद में कोई बात होगी ये अस्वर ऐसा था कि सारी का इसकी अवग्या न कर सकी चुपचाप लिफाफा पर्स में डाल लिया अब बताओ कि तुमसे ये किस ने कह दिया कि पापा का उपरेशन पैसों की वज़े से रुका हुआ है उस दिन पापा ने एकदम से जो अनाउंस्मेंट की तो मैं घबरा गई थी पंकच से बात की तो पंकच ने क्या बताया होगा इसकी मनोज भली भाती कल्प ना कर सकते थे इसलिए उन्हें बीच में ही रोकते हुए मनोज ने कहा मान लोगी हम आर्थिक तंगी से गुजर भी रहे हैं पर तुमने एक ऐसे सोच लिया कि तुम्हारा ये हम बर्शे अर्जविकार कर ही लेंगे क्या मेरा कोई अधिकार नहीं है नो शादी से पहले तो बिलकुल भी नहीं उन्होंने निर्णायक स्वर में कहा उसे समय नाष्टे की प्लेटों के साथ कनक ने कमरे में प्रवेश किया पीछे चाय की ट्रे के साथ पंकच भी था सारी का एकदम सक पका गई उसकी अनाधिकार चेश्टा की दुरगती होते वे इन लोगों ने जरूर देख ली होगी अपमान से उसका मूलाल हो गया मनोज ने लेकिन अत्यंत सहेज स्वभाविक स्वर में कनक से कहा श्रे नीरज कुमार ने हमें हवा ही नहीं लगने दी नहीं तो हम तो इन ही गर्मियों में इन लोगों की शादी करवा देते कनक सिर्फ मुस्कुरा कर रह गई पर सारिका ने अत्यंत मुलान स्वर में कहा फिलाल दो साल तक तो शादी का सवाल ही नहीं उठता क्यों? नीरज बता रहे थे कि जब तक आप पढ़ते रहे दीदी ने शादी नहीं की जब तक नीरज को जौप नहीं मिल गया आपने शादी नहीं की अब नीरज की बारी है जब तक पंकरज देखो इस ढपोर शंक के लिए रुकी रहोगी तो बुड़ी हो जाओगी मनोज की बात पर सबको हसी आ गई सारिका को भी मुस्कुराना पड़ा मनोज नहीं बात आगे बढ़ाई देखो समय समय की बात होती है उस समय पढ़ने वाले चार थे और कमाने वाले सिर्फ पापा इसलिए ऐसी व्यवस्था करनी पड़ी अब पढ़ने वाला एक है और कमाने वाले दो इसलिए no problem नाओ चेरप यंग लेड़ी दिवाली बात पहले मूरत पर ही तुम्हारे हाथ पीले कर देंगे पर पहले पापा का ओप्रेशन होगा वह तो होगा ही और ओप्रेशन शादी ये दो अलग-अलग मुद्दे हैं इनकी घाल मेल मत करो पापा ने मजाक में कुछ कहा और तुम लोगों ने उसका इश्यू बना दिया बहुत हाइपर हो तुम लोग एकदम टेंशन में आ जाते हो अब उम्र के साथ मैच्चोरिटी आने दो चाय पीकर वे लोग चले गए कनक जैसे जाने की ही प्रतिक्षा कर रही थी बोली आपको नहीं लगता कि ये थोड़ा जादा हो रहा है ये लड़की कितना ओवरेक्ट कर रही है अभी घर में आई भी नहीं है और इसका इन्वॉल्मिंट तो देखो जैसे घर की हर बात से उसे सरुकार है यहां की हर चिंता उसे परिशान करती है हर खुशी उसे प्रसन करती है उसके आगवन की सूचना सबसे पहले तुम्हें होनी चाहिए थी क्योंकि ऐसे मामलों में भावियां ही पहली राज़दार होती है पर दुर्भाग के से तुम खुद अभी इस घर में प्रवेश नहीं कर पाई हो ग्रीव प्रवेश के समय तुम्हारा केवल शरीर ही भी तराय था मन तो बाहर ही चूट गया था और अब भी शायद वह बाहर ही है पता नहीं किस मुहरत की प्रतिक्षा कर रहा है एक अरसे से मन में घुबनने वाली बातों को एक बारगी कह डालने के बाद मनोश का मन एकड़म हलका हो गया था पर अपने भीतर के सच को इस तरह अनावरित सामने पाकर कनक एकड़म सहम गई थी दहल गई थी प्रतिक्षा